तो 28 अक्टूबर को रात को एक बजे से धाई बजे तक ग्रहन है, चंद ब्रहन है तो हम लोग पहले से भी होंगे, पूरे घाट की सुचना आपको परदान कर दी जाएगी कई जगा काम चल रहा है, इसलिए निर्णे नहीं हो पारा वैसे जहां तक युगल घाटी रहेगा, बासी है तो वहाँ समझिए कि एक बार साड़े बारा पौनी एक बजे सनान होगा जो नहीं कर सकें, वो छीटा मार लो रास्ते तो सारे हैं बचने कर सकें तो डुपकी लगा दे और फिर वस्त्र रखें फिर एक बजे से लेके धाई बजे तक एक आसन पर जब होता है गुरु मंत्र का एक आसन से ग्रहन काल में जब करता है जो उसको पुरस्चरण का फल प्राप्त होता है इतनी महिमा है ग्रहन काल के जब की एक आसन से न तो जल पीना है न भोजन करना है न उठना है बिना छुए बैट जाए जब करने आसन पर बस्त पलट ले बैट जाए तो एक से रात में एक से धाई बज़े तक का समय है अपना तो यमना जी के तरफ पर हर बर्श रहता इस बार और विशेश रहेगा तो पहले हम लोग साड़े बारे के लगभग इसनान कर लेंगे पौने एक तक वस्तरादी पलट के पर एक बज़े से धाई बज़े तक एक आसन पर बैट करके सब लोग जब करेंगे सब लोग शीगोपाल मंत्र अठवाश्री महा मंत्र इनके जब करेंगे जो गुरुदेव आज्या करें उस प्रकार एक बज़े से धाई बज़े तक फिर दो चौबिस के लगभग मोक्ष है तो धाई मान लीजिए फिर धाई बज़े मोक्ष होगा फिर इस नान होगा जो कपड़ा पहरे उन कपड़ों के सहीत होगा इस दो जोड़ी कपड़ा भी रख जो कपड़ा ग्रहन के है वो फिर काम नहीं आते माने फैकने नहीं है पर वो गीले तो होई जाएंगे फिर पहने नहीं जाएंगे दुबारा तो उन कपड़ों के संग इसनान करें चुकि सूतक के वस्त्र हो गए फिर दूसरे पहले तो धाई बजे दुबारा इसनान सब वेशनवजन करेंगे फिर उसके बाद दीबदान होगा दामोदर अश्टक का पाठ होगा और दीबदान हो जाएगा मानिए कि तीन साड़े तीन बजे तक विश्राम हो जाएगा केर्टन तो आठ बजे से ही प्रारंब हो जाएगा तो रात्री जागन रहेगा व्रिंदावन में जैसे हर बार रहता है तो यह उसके भी सूचना तो यह सब बात हो गई आवश्चक थी जो प्रतक्ष में हैं वो तो है और जो यूट्यूब पे सुनने बहुत बेचैन थे समय नहीं मिल रहा था हमने कहा अब सबसे पहले यही समाधान करेंगे तसल्ली से तो कोई बात पूछनी बाकी न रह जाए